श्री शिवाय नमस्तुभ्यम साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Shivmahapuran में। मुझे विश्वास है कि आप सब भक्त इन श्रावण के पावन माह में भोलेनाथ को प्रसन्न करने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। मुझे इस बात की अत्यंत प्रसन्नता है कि सभी जो भी संभव हो सके प्रयास करके भोलेनाथ को साथ पाने के लिए प्रयासरत हैं। आप लोगों की मेरे वीडियो पर अटूट श्रद्धा एवं विश्वास देखकर मेरा भी आप सभी के प्रति प्यार एवं स्नेह बढ़ गया है। आप लोगों से जुड़ाव सा महसूस होने लग गया है। मैं हृदय से आभारी हूँ आपके प्यार के लिए और मैं लगातार यही प्रयत्न करूँगी कि आप लोगों तक धार्मिक जानकारियाँ, उपाय पहुँचाती रहूँ। आप लोगों के कार्य सफल हों, आपकी मनोकामनाएँ पूर्ण हों, आप सभी की आस्था भोलेनाथ परम परमेश्वर के प्रति बढ़े, बस यही मेरा उद्देश्य रहेगा। आप लोगों को श्रावण माह की शिवरात्रि की पूजन सामग्री की वीडियो बनाने का मैंने कहा था, मैं अवश्य ही बनाती, किंतु श्रद्धेय प्रदीप मिश्रा जी 6 अगस्त को आस्था चैनल पर शाम 7 बजे से लाइव पार्थिव शिवलिंग का अभिषेक विद्वान पंडितों की उपस्थिति में करवाएँगे। उन्होंने उन्होंने पूजन सामग्री भी बता ही दी है। वह यह अभिषेक विशेषकर कोरोना महामारी की तीसरी लहर का असर कम करने के उद्देश्य से करवा रहे हैं। अतः आप सभी से यही निवेदन है कि यह बहुत अच्छा अवसर है, हम सबको भी उनके अनुसार पूजन सामग्री लेकर पार्थिव शिवलिंग बनाकर अभिषेक पूजन करना चाहिए। जब लाखों करोड़ों की संख्या में पार्थिव शिवलिंग बनकर घर घर भोलेनाथ शिवरात्रि के दिन वह वह भी श्रावण मास की शिवरात्रि पर विराजेंगे, बहुत ही उत्तम परिणाम होंगे। मैं भी जो पूजन सामग्री शिवरात्रि में पूजन में रखते हैं वह ना बताकर श्री श्रद्धेय मिश्रा जी की बताई सामग्री आप लोगों को बता रही हूँ। और फिर एक बार आप लोगों से यही निवेदन करना चाहूँगी कि आप अवश्य 6 अगस्त को 7 बजे अपने अपने घरों में पार्थिव शिवलिंग गुरुदेव द्वारा बताए जाएं, वैसे ही बनाकर अभिषेक करें। यह जन कल्याण के लिए बहुत ही आवश्यक है।
और गुरुजी का बहुत ही अच्छा प्रयास है। हम सभी को सहभागी बनाकर गुरुदेव ने हम सब पर बड़ी कृपा की है। इस अभिषेक पूजन से सभी का कल्याण होगा। पूज्य गुरुदेव ने जो सामग्री बताई है, वह मैं आपको और भी बता देती हूँ। समय है 6 अगस्त शाम को सात बजे से आठ बजे तक आस्था चैनल पर। पूजन सामग्री है गेहूं के 21 दाने, पाँच कमल गट्टे, चावल के साबुत दाने 108, दो काली मिर्च, एक धतूरा, 21 बेलपत्र, सात नग शमी पत्र, लाल गुलाब गुलाब के 21 पुष्प एवं अन्य पुष्प। अभिषेक सामग्री इस प्रकार है। दूध, दही, शक्कर, शहद, घी, इत्र, काली तिल, चंदन, तीन गोल सुपारी, रोली, चावल, मौली, कपूर, दो घी के दीपक, जनेऊ, काली मिट्टी पार्थिव शिवलिंग के लिए, उसमें काली मिर्च मिलाकर, दो फल, मिठाई, धूप बत्ती। आप यह सामग्री अवश्य बुला के रखें और 6 अगस्त को गुरु जी के साथ साथ आप अभिषेक करके अपने जीवन को सफल बनाएं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। ॐ नमः शिवाय।